जय श्री गणेश दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक में। मैं हूँ आचार्य Sandhya Saxena. आज मैं आपको काले तिल के कुछ प्रयोग बताने जा रही हूँ। काला तिल हमारे जीवन में बहुत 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 लाभ करता है। काले तिल से हम बहुत कुछ पा सकते हैं। काले तिल के बहुत सारे छोटे बड़े प्रयोग हैं जिनको आप कर सकते हैं, तो वो आपको बताऊंगी कि काले तिल से कैसे आप अपने जीवन के कलेशों को खत्म कर सकते हैं। काला तिल बहुत ही अहम है हमारी ज़िंदगी में। <clears throat> देखिए, जब हमारे घर में कोई व्यक्ति शांत होता है तो काले तिल का ही प्रयोग किया जाता है उसके सारे कर्म कांडों में। जब घर में श्राद्ध होता है तब भी हम काले तिल का प्रयोग करते हैं। जब दुश्मन हमारे पीछे पड़ जाता है तो भी हम काले तिल का प्रयोग करते हैं। जब हम बीमार हो जाते हैं तो भी काले तिल का प्रयोग करते हैं। जब हमारे घर में कलेश बहुत हो जाता है तो भी हम काले तिल का ही प्रयोग करते हैं। तो काले तिल का ही आज कुछ उपयोग बताऊंगी। उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक चैनल और दूसरा चैनल है ग्रैंड Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक चैनल, दोनों ही चैनल को लाइक कीजिएगा, Subscribe कीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा। घंटी का बटन दबाने से आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। जब तक आपको जरूरत ना पड़े आप मुझे किसी भी तरह का कॉल, मैसेज WhatsApp पे ना करें, ना करें, ना करें, ठीक है। अगर जब तक अर्जेंट ना हो, eight one two six four seven six three double nine मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आपकी जान पे बनाए, आपको बहुत मुसीबत हो जाए किसी बात को लेके, तो ही आप मुझे eight one two six four seven six three double nine पे WhatsApp कर सकते हैं, ठीक है। यदि कोई भी सामान लेना है, जैसे लोग मुझसे पूछते रहते हैं और लेते भी हैं, चाहे वो वशीकरण का सामान हो, पूजा पाठ का सामान हो, दिव्य औषधियाँ हो या कुछ भी हो आप चाहते हैं लेना, तो आप सामान की लिस्ट मांगकर या सामान का नाम भेज के नब्बे सत्ताईस आठ सौ बाईस आठ सौ चालीस nine zero two seven eight double two eight four zero पे WhatsApp कर सकते हैं। तो अब मैं आपको बताने जा रही हूँ काले तिल का प्रयोग। तो क्या करना है काले तिल का? तो पहले नंबर पे, अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा परेशानियां बढ़ गई हैं, बहुत ज़्यादा समस्याएं बढ़ गई हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत पड़ गई है, तो एक टोटका चुपचाप कर लो, किसी को घर में बना बताए। थोड़ा सा एक चुटकी या एक मुट्ठी या थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा काला तिल लेना है। सुबह जैसे ही उठते हो छत पे भाग जाओ, सुबह जैसे ही उठते हो छत पे भाग जाओ और जोर से फेंक के मारना है छत पे वो काला तिल जो आप अपने हाथ में लेके आए हो। अगर आप कुछ समय तक डेली सुबह तड़के उठते ही अपने घर के छत पे काले रंग का तिल बिखेर देते हैं तो ये क्या करेगा, आपके परिवार में सुख देगा, शांति और समृद्धि देगा। अगर आपके घर में कोई बीमार रहता है, खासतौर पे आपके घर में कमाने वाला सदस्य अगर बीमार रहता है तो उसको भी ठीक करता है।
बेवजह किसी ने अभिचार अभिक्रम कर दिया हो, कोई शत्रु आ गया हो, किसी ने आपके ऊपर टोने टोटका कर दिया हो, कुछ भी जादू षड्यंत्र कर दिया हो, तो वो भी इससे दूर होता है। ठीक है, तो इसको आप जरूर कीजिएगा। इसको आदत में डाल लो, कम से कम हफ्ते में तीन दिन, चार दिन, या फिर महीने में बांध लो कि महीने में मैं इस दिन से इतने दिन तक डालूंगा छत पे काले तिल, इससे आपको लाभ मिलेगा। पहला उपाय आपका हो गया। दूसरे नंबर पे काला तिल लीजिए, उसको पीस लीजिए। काला तिल को पीस के उसका एक आटा सा बन जाएगा। काला तिल लिया, उसको पीस लिया, उसका आटा बन गया। उसमें थोड़ा सा पानी मिला लीजिए। पानी मिलाकर उसका बनाइए एक दिया। दिया बनाने के बाद उस काले तिल में चमेली के तेल का दिया लगाना है और दो सरसों की, सॉरी, चमेली के तेल का दिया या सरसों का दिया लगाना है। कुछ लोगों को चमेली का तेल नहीं मिलेगा तो वो सरसों का तेल भी लगा देते हैं। सरसों का तेल इसलिए मिल जाता है इसलिए। तो अपने काले तिल को पीसा, उसका एक दिया बनाया। शनिवार और मंगलवार को ये उपाय करना है। क्या करना है, पीसने के बाद आपको वो तेल दिया लेके जाना है भगवान हनुमान जी के मंदिर में और उनसे प्रार्थना करना है, जो भी संकट मुझ पे है उस सबको शांत करो, खत्म करो, प्रार्थना करनी है। सरसों के तेल का या चमेली के तेल का दिया वहां पे जलाना है हनुमान जी के सामने। तीन हनुमान चालीसा या तीन बजरंग बाण या तीन हनुमान अष्टक जो आपको समझ में आता है, या तीन शनि स्त्रोत, उसको आप वहां पढ़ेंगे। तीन भैरव स्त्रोत पढ़ सकते हैं। हाथ जोड़ लीजिए, प्रार्थना कीजिए। आपके लिए आह्वान संकल्प के साथ, मेरा नाम अमुक है, मैं प्रार्थना करना आया हूँ, मुझ पर कृपा करो। इसको यदि आप सात शनिवार या सात मंगलवार या तो हनुमान जी के मंदिर में या शनिदेव के मंदिर में करते हैं तो आपके ऊपर जो भी मुसीबत, जो भी बलाएं आई हैं वो खत्म हो जाएंगी पक्का। ठीक है। तीसरे नंबर पे यही दिया तिल के तेल का जो मैंने आपको बताया है, यदि किसी के घर में बहुत बड़ी मुसीबत आ गई है, कोई घर में जेल में चला गया है, उसकी छुटा छुटकारा नहीं हो पा रहा, बाहर नहीं आ पा रहा, या किसी की शादी किसी ने बांध दी है और शादी नहीं हो पा रही है, या आज शादी तय हो गई है, कल टूट गई और शादी नहीं हो रही, वो लोग भी इसको कर सकते हैं। घर में अचानक से किसी की एक्सीडेंट हो गया, वो पड़ा है, उसके ऊपर मुसीबत आ गई, वो किसी की ऐसी हालत है, बीमार है कि इसका होता आजकल में राम नाम सत्य हो जाएगा, वो ऐसी कोई भी कंडीशन में, ऐसी कोई भी दिक्कत में, या अचानक से बॉस ने आपको बोल दिया है कल से आपको ऑफिस में आने की जरूरत नहीं है, या बीस दिन बाद से ऑफिस में आने की जरूरत नहीं है, कुछ भी ऐसी दिक्कत, या किसी ने पैसा मार लिया, कोई लेके पैसा भाग गया, तो यही सेम दिया काले तिल का जो आपने पीस के बनाया, लेकिन फिर ये डेली बनेगा और डेली ये दिया लेके भैरव बाबा के मंदिर में जाकर सरसों का तेल का दिया लगाकर और वहां थोड़ा सा इमरती या जलेबी या बताशा, कुछ भी जो आपको मिल जाए आसानी से, वो थोड़ा सा लेके, कुछ भी नहीं मिलता है तो मिश्री तो आपको मिल ही जाएगी, मिश्री संभाल के डब्बे में भर के रख लो, थोड़ी सी मिश्री दिया लेके भगवान भैरव के मंदिर में जाकर ओम श्री महाकाल भैरवाय नमः का ग्यारह माला हकीक के माला पे, ग्यारह ग्यारह माला हकीक की माला पे करके हाथ जोड़ के आह्वान संकल्प के साथ बोल के आना है, मेरा अमुक कार्य ठीक कर दो, मेरा रिश्तेदार फला फला जेल में जो है वो बाहर आ जाए, या ये हो जाए वो हो जाए, जो भी आपको बोलना है, जिसके लिए बोलना है आप उसको बोलिए, आपका कार्य निश्चित रूप से ठीक हो जाएगा। करके देखिए, फायदा होगा। Maa Laxmi Jyotish Adhyatmik channel आपको ईश्वर से जोड़ने का काम करता है। मेरे ही अपने आप में एक निष्ठा है कि यदि हम भगवान को पकड़ के रखते हैं तो भगवान हमें धोखा नहीं देते हैं। धोखा हम अपनी किस्मत से खाते हैं, अपने कर्मों से खाते हैं। किसी का काम जल्दी होता है, किसी का काम देर से होता है, ये बात मैं जानती हूँ। तो इसलिए मैंने आपसे कहा था, एक बार वीडियो भी डाली थी कि जब भी कोई काम करते हो तो उससे पहले एक बार मंदिर में बोल आया करो कि पाँच रुपये रख कर कि देखो मैं काम करने जा रहा हूँ, शाम को मेरा काम हो जाए, ऐसे इसको ऑर्डर डालो। और जब भी कोई काम करते हो तो थोड़ा दान पुण्य बढ़ा दो, इससे काम जल्दी होता है। जैसे किसी की हेल्प कर दो, खाने आने की, पैसे की हेल्प नहीं कह रही हूँ, खाने पीने से कर दो, सेवा से कर दो, कपड़ा दे दो, कुछ भी दे दो, तो इससे आपके दान पुण्य बढ़ेंगे। और मंदिर में झाड़ू पोछा करने से, मंदिर में, मस्जिद में, दरगाह में झाड़ू पोछा करने से आपके दुर्भाग्य और आपके पूर्व जन्म के जो पाप हैं वो कटते हैं, इसे भी याद रखना, ठीक है। और जितनी भी पवित्र नदियों के संगम हैं वहाँ पे जाके डुबकी मार के स्नान करो और जिन कपड़ों को पहन के नहाए हो वो कपड़े वहीं पे पटक के फेंक के आ जाओ, तो आपकी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा ही अच्छा होगा, इसे भी याद रखना। ऐसा अगर आप अपने जीवन में तीन बार कर लेते हैं, या साल में दो बार कर लो, तीन बार कर लो, एक बार ही कर लो, <clears throat> उसके तुरंत बाद आपको लाभ मिलेगा। तो ये कुछ मैंने आपको उपाय बताए हैं, इनको आप कर लीजिएगा। उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।